भारतीय कंपनी एलएनटी की तरफ से आई इस खबर को सुनकर आपको यकीनन मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट पर गर्व होने वाला है। भारत की एलएनटी कंपनी जो कि इंजीनियरिंग और कंस्ट्रक्शन की मेजर कंपनी मानी जाती है, इस कंपनी ने एक बहुत बड़े स्टीम जनरेटर को मैन्युफैक्चर किया है। इस स्टीम जनरेटर का use mainly nuclear power project के रूप में किया जाएगा। इस स्टीम जनरेटर की टोटल कैपेसिटी 700 मेगावाट होने वाली है और इसको न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट में यूज किया जाएगा। यह contract Nuclear Power Corporation of India Limited यानी NPCIL की तरफ से दिया गया है। ये कुल मिलाकर एलएनटी कंपनी का चौथा स्टीम जनरेटर है। न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए इसमें खास बात यह है कि इसको इंडिजिनस रूप से भारत में ही बनाकर तैयार किया गया है, जो कि एक PHWR यानी कि प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है। समय से पहले एलएनटी द्वारा इसको बनाए जाने से आगे और भी ऐसे स्टीम जनरेटर के ऑर्डर एलएनटी को मिलने वाले हैं। बात करें इसके इंस्टॉलेशन की तो गोरखपुर हरियाणा विद्युत परियोजना में यूज किया जाएगा। एलएनटी ने इसको बनाने के लिए दिन रात मेहनत की है। इसको बनाने में मात्र 6 महीने का समय लगा है। अब आप कहोगे कि इसका उपयोग कैसे किया जाएगा और कहां पर किया जाएगा, तो मैं आपको बता दूं, इसका यूज हीट एक्सचेंजर्स में किया जाएगा, जो कि परमाणु कोर में हीट को प्रोड्यूस करने का काम करेगा और इसी हीट से वाटर को बॉयल करके इलेक्ट्रिसिटी का निर्माण किया जाएगा। लेकिन america को इस बात से काफी निराशा हो रही है कि भारत ने मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत स्टीम जनरेटर का निर्माण इतना जल्दी और कम कीमत पर कैसे कर लिया। पूरी डेवलपमेंट क्या है, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट की इस बड़ी उपलब्धि के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें। यकीन मानिए दोस्तों, भारत ने परमाणु ऊर्जा क्षेत्र में एक और बहुत बड़ी सफलता प्राप्त कर ली है, जिसे सुनकर america को काफी जलन हो रही। ऐसा इसलिए कि अभी तक भारत के अंदर जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स ऑपरेट किए जा रहे हैं, इसमें हम न्यूक्लियर फ्यूल को इंपोर्ट करके इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इन न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को बनाने के लिए जितने भी रिएक्टर्स का इस्तेमाल किया गया है, इन्हें भी हमने america, रूस जैसे देशों से इंपोर्ट करके ही तैयार किया है। लेकिन अब हमने इस रिएक्टर टेक्नोलॉजी भारत में ही डेवलप कर लिया है। हमें किसी और देश से इस तरीके की रिएक्टर टेक्नोलॉजी इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको लेकर बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश हुए हैं कि एलएंडटी ने एक और कदम आगे बढ़ाते हुए स्टीम जनरेटर को भी स्वदेशी रूप से तैयार कर लिया है। इसको 700 मेगावाट के रिएक्टर के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा। स्टीम जनरेटर ही एक मेन कंपोनेंट है किसी भी पावर प्लांट का, जो कि हीट से वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करता है और उस स्टीम को टर्बाइन के ऊपर फ्लो किया जाता है, जिससे टर्बाइन घूमते ही अल्टरनेटर घूमता है, जिसके बाद इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। दुनिया के तकनीकी एक्सपर्ट्स की माने तो इसे भारत का पहला स्वदेशी रूप से निर्मित स्टीम जनरेटर बताया गया है, जिससे भारत के न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर में एक बड़ी जीत बताई जा रही है।
न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के अंदर हम जिस फ्यूल का इस्तेमाल करते हैं उसे यूरेनियम के नाम से जानते हैं और अभी भी भारत अपनी टोटल यूरेनियम की ज़रूरतों का करीब 80% हिस्सा इंपोर्ट करके पूरा करता है, जो कजाकिस्तान, कनाडा, रशिया जैसे देशों से इंपोर्ट किया जाता है। लेकिन दोस्तों, एक और ऐसा ही एलिमेंट है जो भारत के अंदर दुनिया में सबसे ज्यादा पाया जाता है, जिसका नाम है थोरियम। भारत ने उस रिएक्टर को बनाने का काम लगभग पूरा कर लिया है, जिससे हम थोरियम का इस्तेमाल करते हुए पावर जनरेट कर सकते हैं। वैसे तो हमें यूरेनियम इंपोर्ट करना पड़ता है, लेकिन भारत थोरियम के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा रिजर्व कंट्री माना जाता है। लेकिन अभी भी उस टेक्नोलॉजी को पूरी तरीके से डेवलप होने में समय लग सकता है। तब तक हम पोल्यूशन कम करते हुए न्यूक्लियर एनर्जी के इस्तेमाल से पावर जनरेट करते रहेंगे। इसको लेकर कंपनी की तरफ से कहा गया है कि NPCIL की स्थापना के बाद भारत के परमाणु कार्यक्रम का हिस्सा बनने का अवसर देने के लिए धन्यवाद। वहीं अनेक कठिनाइयों के बावजूद हमने इस माइलस्टोन को समय से पहले पूरा किया है। मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत इस तरह का रिएक्टर भारतीय कंपनी द्वारा बनाना एक बड़ी अचीवमेंट है। हमें इन कामों के लिए पहले विदेशी कंपनियों पर निर्भर होना पड़ता था, मगर अब हालात बदल चुके हैं। विदेशी कंपनियों की जगह धीरे धीरे हर क्षेत्र में भारतीय कंपनी ले रही है, जिससे ओवरऑल भारत की डेवलपमेंट हो रही है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि एक समय ऐसा आएगा कि भारत को पूरी तरीके से डिपेंडेंसी खत्म करनी पड़ेगी, चाहे यूरेनियम हो या फिर विदेशी रिएक्टर्स। और यह समय आज हो या फिर आज से 20 साल बाद, भारत के अंदर L&T जैसे बड़े प्लेयर्स इसी तरीके के प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट करते रहेंगे और भारत को नई नई टेक्नोलॉजी देते रहेंगे। अल्टीमेटली इन कंपनियों के अंदर भारतीय काम कर रहे हैं जो दिन रात अपनी मेहनत के चलते भारत को एक नई ऊंचाई पर ले जा रहे हैं। दोस्तों, ये बात है साल 1950 की, जब होमी भाभा को एटॉमिक एनर्जी कमीशन का चेयरमैन बनाया गया तो न्यूक्लियर रिएक्टर के क्रिटिकल कंपोनेंट्स को बनाने के लिए उन्होंने L&T से अप्रोच किया, जिसके बाद नुकसान का बिजनेस होने के बावजूद भी साल 1965 में L&T ने भाभा न्यूक्लियर रिएक्टर का निर्माण किया और फिर साल 1970 में इसरो के चेयरमैन विक्रम साराभाई ने L&T को देश के स्पेस मिशन में और साल 1985 में DRDO ने L&T को डिफेंस सेक्टर में अपने साथ काम करने के लिए अपना पार्टनर बना लिया। दोस्तों, एक कंपनी मुंबई ROC में रजिस्टर होती है और मुंबई में ही एक छोटे से ऑफिस से काम की शुरुआत करती है। सभी सरकारी नियमों का पालन करते हुए यहाँ के लोगों को रोजगार देती है और समय से सभी टैक्स को भी जमा करती है। ये सफिशिएंट है किसी भी कंपनी को इंडियन कहलाने के लिए। L&T India के पड़ोसी देश श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल के अलावा दुनिया के हर कोने में काम करती है, लेकिन L&T आज भी पाकिस्तान में काम नहीं करती। फिर दौर आया 90s का, जब L&T का बढ़ता बिजनेस और प्रॉफिट कुछ बड़े बिजनेस ग्रुप्स की आंखों में चुभने लगे। वह मौके की तलाश में थे कि कैसे इस पर कब्जा किया जाए और इसकी पहली कोशिश की दुबई के एक बिजनेसमैन मनु छाबड़िया ने।
जब HTC 1 में उसने L&T का 1% स्टेक खरीद लिया। लेकिन उनकी नीयत को भांप कर NN Desai Reliance industries के चेयरमैन धीरूभाई अंबानी के पास गए और उन्हें कंपनी का शेयर खरीदने का रिक्वेस्ट किया ताकि कोई बाहरी L&T को कंट्रोल न कर पाए। फिर आया 2001, जब अंबानी ने L&T में बची हुई अपनी 10.05% की पूरी हिस्सेदारी कुमार मंगलम बिड़ला की ग्रासिम को बेच दिए। और उसका रीजन ये था कि L&T cement कारोबार में ग्रासिम इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कॉम्पिटिटर थी और इसलिए बिरला ग्रुप भी L&T पर कब्जा करना चाहती थी। AM Naik ने सोचा कि अब बहुत हो गया, इस प्रॉब्लम का कुछ परमानेंट सॉल्यूशन निकालना होगा। उन्होंने L&T के सारे एम्प्लॉईज को एकजुट किया और उन्हें समझाया कि दूसरों का नौकर नहीं बल्कि कंपनी का मालिक बनकर अपना फ्यूचर अपने हाथ में रखना होगा। हमें इतनी मेहनत करनी होगी कि अच्छे नतीजे कंपनी के स्टॉक को इतना महंगा कर दें कि कोई खरीदने की हिम्मत न कर सके। उनकी बात का जबरदस्त असर हुआ और L&T employees trust बनाकर सबने कंपनी के शेयर्स को खरीदना शुरू कर दिया। उधर बिरला को तगड़े विरोध का सामना करना पड़ा। महीनों बातचीत का दौर चला और आखिरकार बिरला एक सेटलमेंट के तहत अपनी पूरी हिस्सेदारी L&T employees trust को सौंपकर बाहर निकल गए। बदले में L&T को अपना सीमेंट बिजनेस बिरला ग्रुप को सौंपना पड़ा, जिसे आज हम अल्ट्राटेक सीमेंट के नाम से जानते हैं। आज भी L&T में किसी प्रमोटर का हिस्सा नहीं है और लगभग 12% शेयर्स के मालिक उनके एम्प्लॉयज ही हैं। L&T को AM Naik के रूप में एक सच्चा लीडर मिल गया था, जिन्हें दिसंबर 2003 में कंपनी का चेयरमैन बना दिया गया और तब से लेकर जून 2017 तक वो L&T के चेयरमैन बने रहे। आज 5 लाख करोड़ से भी ज्यादा नेटवर्थ के साथ L&T ने अपने बिजनेस को और भी सेक्टर्स में डाइवर्सिफाई किया है। आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।